हेलो जी तो आ गए हैं एक नई ट्रिक के साथ। तो आप भी अगर मेरी तरह स्टिचिंग करती है तो एक बात का ज़रूर ध्यान रखना, क्योंकि थोड़ी बहुत सिलाई करना तो शायद आप हर एक वुमेन से पूछोगे तो सबको आती है, पर उनमें मेन होता है कि फिनिशिंग का। और अगर हम छोटे छोटे टिप्स को अपना के अपने इस बिज़नेस को बहुत अच्छे से आगे बढ़ा सकते हैं और आप भी बहुत अच्छे से पैसा कमा सकती है इनसे, बस आपको छोटे छोटे हिंट्स ध्यान रखनी होती है। तो आज एक हिंट्स मैं भी बताती हूँ आपको कि जब भी आप सिलाई करती है और उनके कंधों को कैसे जोड़ती है, दोनों को ऊपर नीचे रख के और सीधा टाका मार देती है, तो वो फिनिशिंग अच्छी नहीं आती और वो अच्छी भी नहीं लगती। तो आप छोटे छोटे टिप्स अपनाएँगे ना तो बहुत अच्छे से आपके सूट सिलेंगे और थोड़े मतलब अच्छे भी लगेंगे। तो मैं बताती हूँ कि एक बार कंधे को आप मेरे तरीके से जोड़ के ज़रूर ट्राई कीजिएगा, जो दिखने में बहुत प्यारे लगते हैं। तो नीचे का पार्ट और मैंने ऊपर का पार्ट दोनों को उल्टा करके रख लिया है और अब देखते हैं कि हमने नीचे वाला पार्ट सीधा है और ऊपर वाला पार्ट उल्टा है। तो ऊपर की जो नीचे की है ना, उसको मैं पहले पट्टी को खोल देती हूँ और फिर एक स्टिच करेंगे हम, मतलब सीधी स्टिच मार लेंगे। आपको दिख रहा होगा वीडियो में कि आपको किस टाइप से, अगर आपको मेरे मतलब बोलने से समझ नहीं आ रहा है तो आप एक बार वीडियो को देखना और उसमें देखिए और एक सीधी स्टिच लगाइए। और ये बहुत प्यारी लगती है, इस टाइप से फिनिशिंग आती है कपड़े में और दिखने में भी अच्छे लगते हैं। और ये छोटे छोटे ट्रिक्स ही जो टेलर है वो फॉलो करते हैं, जिनसे कि वो मतलब बहुत अच्छा खासा अपने स्टिचिंग से पैसे कमाते हैं। आप भी इस बिज़नेस को बहुत अच्छे से आगे बढ़ा सकते हैं क्योंकि इसमें बहुत पैसा है और आप घर बैठे ही कमा सकते हैं, अपने घर को छोड़ के जाने की भी ज़रूरत नहीं होती, जिसके साथ साथ अपने बच्चों का सबका कर सकते हैं। तो मैंने अब एक सीधी और स्टिच करके और उस नीचे वाली पट्टे को फिर से फोल्ड कर लिया है और अब एक फिर से एक स्टिच कर देंगे हम और ये बहुत प्यारी फिनिशिंग आएगी। जहाँ तक तो आपको पता भी होगा, अगर आप बहुत काफ़ी टाइम से सिलाई कर रहे हैं तो ये हैक आपको सबको पता होगा, जिनको नहीं पता है उनको मैं आज बता देती हूँ और आप इसको ज़रूर यूज़ करके देखिए। अब हम इसको सीधा करते हैं और आप देखना कितनी सुंदर फिनिशिंग आएगी और जो हमारा कटा हुआ है पार्ट वो हमारी नेक में बाहर भी नहीं दिखाई देगा और अंदर की तरफ से भी बहुत अच्छा लगेगा। तो आप देख सकते हो कि इस हमारे कंधों में कितनी अच्छी जो फिनिशिंग आई है और दिखने में भी बहुत प्यारे लग रहे हैं अंदर की तरफ से भी। तो आप इसी टाइप से एक बार ज़रूर फॉलो करके देखिएगा। और ऐसे ही छोटे छोटे हैक्स अगर आपको देखने हैं घरेलू टिप्स के या फिर कैसे भी जैसे छोटे छोटे मैं महिलाओं के लिए टिप्स लाती रहती हूँ, तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, फॉलो कीजिए। तो आप देख सकते हो ये बाहर की तरफ से दिखाई देगी मेरी जो कंधे हैं वो, और एक बार मैं आपको फोल्ड करके दिखाती हूँ तो ये इतने ही अच्छे अंदर से भी लगेंगे, क्योंकि फिनिशिंग यही होती है कि अंदर और बाहर दोनों से हमारा सूट हो वो अच्छा लगे स्टिचिंग करने के बाद। तो आप देख सकते हो अंदर की तरफ से भी जो हमारी नेक है वो बिल्कुल जॉइंट हो चुकी है। तो इसी टाइप से आप एक बार ट्राई ज़रूर कीजिएगा और आपको अगर ये हैक पसंद आया है तो वीडियो को लाइक कीजिए। धन्यवाद।